सौंफ के ये ज्योतिष उपाय हैं, बेहद चमत्कारी, करते ही दूर हो सकती है आपकी हर समस्या। दोस्तों, आज मैं आपसे कुछ सौंफ के बहुत ही चमत्कारी उपाय शेयर करूंगी, जिनको करके आप अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी आने वाली परेशानियों को दूर कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता देती हूँ। नमस्कार दोस्तों, मैं बीना गौतम। कैसे हैं आप सभी? मैं एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर। आप सभी का मेरे चैनल changeyourfortune में स्वागत है। अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं सौंफ के उन उपाय की तरफ जो आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। हर कोई सुखी जीवन व्यतीत करना चाहता है, इसके लिए लोग कड़ी मेहनत के साथ कुछ उपाय भी करते हैं। ज्योतिष में ऐसे कई उपायों के बारे में विधिवत बताया गया है जिन्हें करने से जीवन की किसी भी तरह की परेशानी को दूर किया जा सकता है। साथ ही उन उपाय को करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। ज्योतिष शास्त्र में बताए गए ये उपाय बेहद सरल एवं लाभकारी होते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आप अपने घर में मौजूद छोटी छोटी चीज़ों से ही चमत्कारी उपाय कर सकते हैं और जीवन की बड़ी बड़ी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। इन्हीं उपायों में से एक है Saunf Ke Upay. मान्यता है कि सौंफ से जुड़े कुछ आसान उपाय को करने से जीवन की कई परेशानियां दूर होती हैं। तो चलिए आज मैं बताती हूँ आपको सौंफ के कुछ सरल उपाय जिनको करके आप बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा पा सकते हैं। यदि आपका कोई काम पूरा नहीं हो रहा है और जीवन में बाधाएं आ रही हैं तो बुधवार के दिन जेब में हरा रुमाल रखें और घर से निकलने से पहले सौंफ खाकर निकलिए, इससे आपके बिगड़े काम बनने लगेंगे। मान्यता के अनुसार सौंफ खाने से व्यक्ति का शुक्र और चंद्र अच्छा होता है। इसे मिश्री के साथ लें, ये इसके बिना भी ले सकते हैं। इससे आपके ग्रह तो अच्छे होते ही हैं, साथ ही खाने के साथ एसिडिटी और जी मिचलाने में ऐसी समस्या भी कम होने लगेगी। इसके अलावा जब आप घर से किसी काम के लिए निकल रहे हैं तो थोड़ी सी सौंफ खाकर निकले। मान्यता है कि इससे व्यक्ति का मंगल ग्रह मजबूत होता है। कहा जाता है कि सौंफ का सेवन करने से बुद्धि प्रदता यानी बुध ग्रह बलशाली होता है। इससे व्यक्ति अपने जीवन में तमाम तरह के कष्टों से बचकर रहता है। इसके अलावा धार्मिक मान्यता है कि किसी भी महत्वपूर्ण काम की शुरुआत करने से पहले थोड़ी सी सौंफ और गुड़ खा लेना चाहिए, इससे आपका काम सिद्ध होने की संभावना बढ़ जाती है। यदि रात में बुरे सपने आते हैं तो इससे बचने के लिए रात में सोने से पहले सिरहाने पर सौंफ की एक पोटली रखें, इससे बुरे सपने आना बंद हो जाते हैं। यदि आपकी कुंडली में बुध कमजोर है तो आप हर बुधवार को गणपति की आराधना करें, उन्हें धूप चढ़ाएं, इससे बुध संबंधी परेशानियां दूर होती हैं। बता दें कि बुध कमजोर होने पर व्यक्ति को सूंघने की शक्ति कमजोर हो जाती है, त्वचा संबंधी और भीतरी रोग, गुप्त रोग होने की आशंका रहती है, निर्णय क्षमता कमजोर हो जाती है और व्यवसाय की नौकरी में भी हानि होने लगती है। बुध के समय प्रभावों को समाप्त करने के लिए बुधवार के दिन कुछ विशेष उपाय।
सनातन धर्म में बुधवार का दिन भगवान गणेश को समर्पित है। गणपति को बुद्धि का दाता माना जाता है। मान्यता है कि बुधवार के दिन कुछ उपाय करने से भगवान गणेश की कृपा प्राप्त होती है और बुध से जुड़ी समस्याएँ समाप्त होती हैं। हिंदू शास्त्रों में सप्ताह का हर दिन किसी न किसी देवी देवता को समर्पित किया गया है। बुधवार का दिन बुद्धि के दाता और प्रथम पूज्य श्री गणेश भगवान को समर्पित है। गणपति को शुभता का प्रतीक भी माना गया है। मान्यता है कि गणपति का पूजन करने से घर में शुभता आती है और सारे बिगड़े काम बनने लगते हैं। यदि आपकी कुंडली में बुध कमज़ोर है तो आप हर बुधवार को गणपति की आराधना करें और उन्हें धूप चढ़ाएँ। इससे बुध संबंधी परेशानियाँ दूर होने लगती हैं। बता दूँ कि बुध कमज़ोर होने पर व्यक्ति को सूंघने की शक्ति कमज़ोर हो जाती है। त्वचा संबंधी और भीतरी रोग, गुप्त रोग होने की आशंका रहती है। निर्णय क्षमता कमज़ोर हो जाती है और व्यवसाय नौकरी में भी हानि होने लगती है। बुध के अशुभ प्रभावों को समाप्त करने के लिए बुधवार के दिन कुछ विशेष उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ। यदि आपका कोई काम काफ़ी समय से पूरा नहीं हो पा रहा है तो बुधवार के दिन जेब में हरा रुमाल रखकर और सौंफ को खाकर घर से निकलें। हरे रंग का प्रयोग बुधवार के दिन शुभ माना जाता है। आपके लंबे समय से अटके काम भी बनने लगेंगे। बुधवार के दिन किन्नरों को कुछ पैसे दें और उनमें से एक सिक्का वापस ले लें। उस सिक्के को पूजा के स्थान पर रखकर धूप दीप दिखाएँ। इसके बाद एक हरे रंग के कपड़े में लपेटकर उसे तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से घर में धन की कमी नहीं रहेगी। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.